नमस्कार स्वागत है आप सभी का SSN न्यूस के इस बुलेटिन में आए सबसे पहले लज़र आते हैं आज की सुर्खियों पर चम्शेट पुलिस ने रंधारी वसूलने माले दो अभ्यूप्तों को किया धिरफ्तार पुर्वी सिंगुन जिले में बज़ गया चुनाओ का विखुल डिसी ओफिस में नमाक्तन पत्र की खरित बिदिफ शुलूब चातन विधांसवा चुनाओ में आजाज समाज पार्टी द्वारा 15 सीटों पर चुनाओ लड़ने का एलान जमशेदपूर पुलिस ने रंगदारी वसूलने वाले दो अभ्यूप्तों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है इनके द्वारा एक वैपारी से रंगदारी वसूलने का प्रयास बिगत कुस दिनों से किया जा रहा था इसकी जानकारी जमशेदपूर नगर पुलिस अधिक्षक ने एक वार्ता के दोरान दी बताया जाता है कि बनवारी लाल गुप्ता नामक एक व्यापारी से फोन पर रंगदारी की मांग की जा रही थी साथ ही नहीं देने पर अफरन करने और जान से माणने की धमकी भी दी जा रही थी मामले के अनुसंधान के क्रम में पुलिस ने कांड में सनलिप दो अभ्यूक्त हिमांशु तिवारी और युवराज कुमार को गिरफतार किया है पुलिस ने उनके पास से दो मोबाइल भी बरामत किया है फिलहां दोनों अभ्यूक्तों को नियाई खिरासत में भेज दिया गया है पुलिस को सूच रहे हैं उन्हें 17 अक्टूबर को दी थी तो सीनियर एस्पी सर के डाइरेक्शन के अंडर हमने एक टीम बनाई थी जिसमें डीएस्पी हट कॉर्टर बन भोला जी थे और इंस्पेक्टर मांगो के निरंजन थे और बाकी इनकी टीम थी मांगो थाना की टी लिए नी को यूज करके रंगडारी का डिमांड किया रहा था और इसी में डीएस्पी सापके नेत्रेत्यु के अंडर में बहुत जल्दी नया जो ग्ला था जो फिर से रंगडारी का काम दराने-धंगाने का काम करना था उसको जम्शेत्पर पुलिस को पकड़ लिया पूर्वी सिंगुंग जिले में चुनाव का विगुल बज गया है DC ओफिस से नमांकन पत्र की खरीद विक्रीश शुरू हो गई है स्वास्ते मंत्री बन्ना गुपता के प्रतिनिधी ने आज पर्चा खरीदा जारखंट जनतांत्रिक महासभा से कृष्णा लोहार ने पर्चा खरीद लिया है वे 23 अक्टूबर को नमांकन करेंगे कृष्णा लोहार ने बताया कि वे जमशेकपूर पूर्वी से चुनाव लड़ेंगे जमशेकपूर पूर्वी इलाके का नीलडी मौजा उनके खत्यानी जमीन में है वे लोग उनके रहयत है वे लोग देखेंगे कि नीलडी इलाके में विकास हो कृष्णा लोहार ने कहा कि वे जमशेकपूर पूर्वी इलाके का विकास करेंगे तो इसे लिए पूर्वी विदान सभा हम लोग का पूरा निल्ली मोजा यह हम लोग का खतियानी है, हम लोग यहां का रियत है, और जो है, यहां जो भी बस्ती बसा है, हम लोग के जमीन पर बसा है, टाटा कमपनी और सरकार के लापरवाई से, यह सब अरिया का डेवलपमेंट हम लोग देख रहे हैं, जिस तरह से इसका रोड रस्ता नली गली तो बनता है, लेकिन जिस मकसद से लोग बिदान सबा में भेशते हैं, वा नीती निदारन के लिए तो आपने लोगों के लिए नीती बना ही नहीं है। काके से मदुसूदन कुमार, डालटन गंज से अजय सिंग्चेरो, विश्रामपूर से सिरास खान और हुसेनाबाद से प्रभादेवी को उम्मिदवार खोशित किया है। कारण पार्टी द्वारा इस बार चुनावी मैदान में है। वैसे इनकी द्वारा पहले चरण में गोशित 6 सीटों में 5 सीट सामान्य वर्ग की है, जिसमें इनके द्वारा आरक्षित वर्ग के उमिदवार उतारे गए हैं। आज का प्रेस कॉंफरेंस का जो मुख पुर्देश है, यह है कि अजाज स्वाज पार्टी कांशी राम ने, राश्य अध्यक साब ने, आज कल शाम में गोशना की कि धारकेंड की 6 सीटों पर, अभी पहली जो गोशना हमारी हुई है, पहला जो सूची हमारा आया है, 6 सीट का, उस पे विश्रामपुर की सीट, खुलामों की सीट है, इस पे सिराज कान दिशना हो रहेंगे, और परभाद देवी जी हुसान अबास दिशना हो रहेंगे, शुलकास से आद्वी बजजर सीट के हमने उनको दिया है, जमशेद पर पच्चिम से मैं कुछ चना हो बेनियू की स्कॉलर है, उनको भी हमने उता रहें, और कांके की सीट से मदसुदर कुमारी चना लेनेगे, अजाल स्वाज पार्टी जहार कर में तक्रुमें 15 सीटों पर चना लेने कुछना हमने कर दिए आज विश्टोपूर्ट इसको कॉर्टर में गेट विल्डिंग करने के तौरान आग लग गई, काफी पुराने समान जल गए, लेकिन किसी प्रकार से कोई खायल नहीं हुआ घर के मालिक गोपाल लाल ने बताया कि हम लोग अपने घर में वाइट वाशिंग कर रहे थे टाटा स्टील कंपनी कॉर्टर में यह नियम है, उस समय जो कुछ डैमेज दिवार या गेट आदी रहता है, उसे वे लोग ठीक करते हैं और तब वाइट वाशिंग करते हैं हमारा गेट नीचे से जड़ गया था, उसी में वेल्डिंग कर्मी प्लेट लगा रहे थे, उसी से आग से पुराने कुर्सी टायर आदी सामानों में आग लग गई, तीन दमकल की गाड़िया आकर आग बुछाई जिससे कोई बड़ा हाथसा होने से बच गया अपना बुलने का है कि वो लोग अपने वेल्डिंग कर रहे थे, मेंटेनेंस जॉब जी होता है, मेंटेनेंस जॉब करते हैं काल लगा है आज विकास सिंग वारा सामची जेल चौकिस्तित एक मोटल में प्रेसवार्टा आयुजित की गई, जिसमें विकास सिंग ने पश्चिम छेत्रे से चुनाओ लड़ने और नामांकन पत्र लेने ही तु अपनी बात रखी उन्होंने बताया कि इस विधान सभा चुनाओ में बन्ना गुपता के अलावा दूसरा कोई उनका विरोधी नहीं है, वह केवल बन्ना गुपता की ब्रष्टाचारी नीती के खिलाफ चुनाओ लड़ रहे हैं मंत्री पद लेने के बाद बन्ना गुपता ने कई ब्रष्टाचार किये हैं, बस केवल इस विधान सभा में मेरी बन्ना गुपता से ही लड़ाई है आगे विकास सिंग ने बताया कि दो से तीन दिनों में ही मैं अपना मेनिफेस्टो जारी कर दूँगा और अगर मैं विधान सभा चुनाव जीत जाता हूँ तो मैं पश्चिन छेत्र की जनता के लिए उनकी जो भी समस्याएं होंगी उसका समधान करूँगा हमारे बीच नहीं रहें स्वर्गे सजितानंदराय जी स्वर्गे मैनेजर प्रसाथ जी स्वर्गे मनमोहन चोधरी जी स्वर्गे वीके त्रिवेदी जी हमारे बीच हरिंदर पांडे जी मितले सिंग यादो जी चितरंजन बर्मा जी ऐसे कई महान पूरू से जिनकी हम वो ने दिया उसके द्वारा अगर बोया हुआ खिलाया हुआ कमल कोई सिलेंडर की दख में जलाने का प्रयास करेगा तो वो नहीं होगा निची दुरू से मैं मजदूरी मांग रहा हूं लोगों से आप लोग सोते होंगे रात को को गयारा बजे को बारा बजे को सोता होगा सब्सक्राइद ये मेरे Сजानने वारे लोग कि Wekaas S trainings सोता है सांग को चार बजय और सब्सक्राइब अजिम है ऊपया। सल जोकर नहीं पर चार बजितीं कि हैं पत्रइवική में गुज ग्या में गुज्च गातुए⋅ , कि प्षपा सिंग नामक महिला ने हम लोगों के नाम से लोन उठाया और पैसा किसी से एक लाग तो किसी से दो लाग लिया है। पैसा माँगने पर अब शब्ध भाषा का प्रयोग करती है। काफी संख्या में महिलाओं के साथ कुषपा सिंग ने ठगी की है। मामला ये है जिए भाटियावस्ती असोगपत की, भाटियावस्ती सिपपत की रहने वाली कुस्पासिंग नाम लेडिस है, उससे मेरा बात चीस होता था, वो मेरी पडोसी है, वो मेरे घार आती थी, वो लोन चलाती है माईप्रोफाइनेंस का, वो अपना लेडिस अपने कस् एक से डेढ़ लाख रुपय ली है और जब हम उसे मांगने के लिए पैसा जाते हैं या फिर मेरे पती जाते हैं तो हम लोग को धंकी दिया गाता है धंकी में यह मिलता है कि अगर तुम मेरे घर पैसा लेने आई की चाहे पुलिस के पास जाएगी चाहे कहीं भी जाएगी तो हम तुम्हारा बेटी को उठा लेंगे मामूरा यह है कि हम लोग को रथभानी हुआ है और वोकस पासिंती है और हम लोग अमा से क्वबा थाना में में थायर मनिये हैं खेस्थ दोपरता लोग को अऐ हम भी एसप्स आया है मिलने के लिए शिलनल से ये SSN News की पूरी टीम के ओर से मुझे दीजे जाज़त नमस्कार